How Language is Developed. Dear students, we will talk about the, the language development process or stages. अज़ीज़ तलबा, लैंग्वेज डेवलपमेंट की बहुत सी स्टेजेस हैं या कुछ स्टेजेस हैं जिनको हमें देखना है, जिनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। अच्छा, इसमें स्टेज वन है जो बर्थ से शुरू होती है और इसका जो पहला लेवल है या स्टेज है वो साउंड्स है। बेबी लैंग्वेज माइलस्टोन, ये बर्थ से ही स्टार्ट होता है। ये ये जो लेवल है कि बच्चे आ, रो कर या किसी भी तरह अपनी आवाज़ का इजहार करते हैं, आ, बल्कि जो ही बच्चा पैदा होता है तो उसके बारे में उसे उसको उसकी आवाज़ सुनने की कोशिश की जाती है, उसको रुलाया जाता है या उसको आ, कहा जा मतलब उसकी आवाज़ सुनी जाती है। सो ये पहले जो उनका लेवल है साउंड्स का, और पहले तीन माह में they can birth के पहले तीन माह में they can recognise stress, pace और वो रिकग्नाइज कर सकते हैं आवाज़ में, स्ट्रेस में, और वो आवाज़ की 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 पिच जो हाई होती है या लो होती है इसको भी वो पहचानते हैं। और पहले तीन माह तक ये सिलसिला उनका स्टार्ट रहता है। चौथे माह से उनकी आ, वो आवाज़ों में फ़र्क कर करना शुरू कर देते हैं। They can distinguish stress between language sounds और अदर नॉइसेस। जो मतलब ये जो पहले चार और पाँच माह हैं इनमें वो अपनी जो आवाज़ें हैं उसमें तेज़ आवाज़ और लो आवाज़ में और गुस्से या उसमें फ़र्क कर लेते हैं या मोहब्बत में फ़र्क कर सकते हैं। और छठे माह से उनकी लैंग्वेज डेवलपमेंट का जो नेक्स्ट माइलस्टोन है, अब वो आवाज़ें बनाने के काबिल हो जाते हैं। ये उनका जो माइलस्टोन है, अब वो इस लेवल पे जाके आवाज़ अटर करना, आवाज़ साउंड पैदा करने के काबिल हो जाते हैं। तो दूसरा माइलस्टोन जो मेन उसका स्टेज है दूसरी, वो है वर्ड्स, वर्ड्स मेकिंग। तो जो स्टूडेंट, जो बच्चे होते हैं वो आवाज़ जो मतलब वर्ड्स, आवाज़ों के ज़रिए फिर वर्ड्स बनाने की कोशिश करते हैं और उनको कुछ मीनिंग्स देने की कोशिश करते हैं। वो वर्ड्स के ग्रुप्स जो होते हैं, उनकी वर्ड्स की जो साउंड्स की लिमिट्स होती है, साउंड्स के ग्रुप्स होते हैं, उनको वर्ड्स की शक्ल देते हैं।
और ये छठे और सातवें माह में और उसके बाद एट मंथ में जो बच्चे होते हैं, babies can now recognize group of sounds and can distinguish word boundaries. जो वर्ड बाउंड्रीज हैं उनमें वो फ़र्क कर सकते हैं और, और उनके उन जो साउंड जो हैं साउंड्स ग्रुप्स के ज़रिए वो वर्ड्स बनाते हैं और वर्ड्स को फिर उनको मतलब है उनको कुछ ग्रुप वर्ड्स के ग्रुप की शक्ल देते हैं उन वर्ड्स बाउंड्रीज को मिलाकर इस तरह। और फिर जो ये आठ माह के बाद अगले तीन माह के लिए तकरीबन उनका ये सिलसिला जारी रहता है। वो वर्ड्स बना लेते हैं और फिर उनको वर्ड्स के मीनिंग भी कुछ थोड़े बहुत वो उनको देने की कोशिश करते हैं। और ट्वेल्व मंथ के लेवल पे जाकर उनका क्या होता है, children are able to attach meanings to words by mimicking, imitating, यानी नकल करके और मिमिकिंग करके बच्चे जो है वो साउंड्स को, वो वर्ड्स को उनके मतलब वो अदा करते हैं और सीखते हैं। वो जो कुछ वो सीख सुनते हैं वो उसकी नकल करने की कोशिश करते हैं और उन वर्ड्स को मीनिंग देने की कोशिश करते हैं। और बारह माह यानी एक साल की उम्र तक उनका ये सिलसिला जारी रहता है। और फिर अगले दो तीन माह में, चार माह में, छः माह तक यानी एट एटीन मंथ्स तक they communicate children must know words they are learning, यानी वो उन वर्ड्स को जानते हैं जो कुछ वो सीख रहे होते हैं। यहाँ वो उसको उनकी लैंग्वेज मज़ीद बेहतर तौर पर डेवलप हो जाती है और वो अपने मफ़ाहम, अपनी मतलब अपनी माँ माँ से या अपनी उसके जो जो कोई उनके अजीज़ होते हैं उनसे अपने आ, मतलब अपनी भूख का इजहार कर सकते हैं या अपनी वो रो कर या कुछ और इशारा करके या किसी भी तरह से वो उसको आ, और ये जो लैंग्वेज डेवलपमेंट स्टेज है इस वो कुछ नाउन्स या वर्ब्स इसमें भी फ़र्क करना सीख लेते हैं, यानी इस लेवल पर डेढ़ साल की उम्र तक उनमें ये सलाहियत पैदा हो जाती है। और तीसरा स्टेज जी, तीसरी स्टेज ये है सेंटेंसेस। तो during this stage children learn how to make sentences. वो वर्ड्स को सही तरतीब के साथ जोड़कर वो one word, two words, three word sentences बना सकते हैं। और वो उनको for example they learn how that we say I want a cookie, यानी कुछ वो मांग सकते हैं, कह सकते हैं। और ट्वेंटी फोर मंथ की एज में they can pronounce and they also know right order of the words, यानी वर्ड्स का जो राइट ऑर्डर है उनको जुमलों के अंदर वर्ड्स को सही तरतीब से रखना वो ये सीख सकते हैं। और सिंपल सेंटेंसेस जैसे माई कुकी।
और जो स्टेज थ्री अभी उनकी चल रही है तो थर्टी मंथ से थर्टी सिक्स मंथ तक by the age about ninety percent of what children say is grammatically correct. यानी इस इस लेवल तक वो अपनी जो जो गुफ्तगू कर रहे होते हैं तीन साल की एज तक वो ग्रामेटिकली दुरुस्त बात करते हैं और beyond three years as they go grow children continue to expand their language और वो कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज सीखना शुरू कर लेते हैं।